ओके, तो आज हम CSS में देख रहे हैं कि ID जो एट्रीब्यूट है उसका इस्तेमाल कैसे किया जाता है और सिंगल एक ही एलिमेंट को अलग अलग कैसे हम उसके अंदर डिफाइन कर सकते हैं। ठीक है, यहाँ पर देखिए हमने एक लेआउट बनाने के लिए न्यू फाइल ली, कंट्रोल S करके सेव किया और पहले हम फोल्डर डिफाइन कर लेते हैं, ओपन फोल्डर करके यहाँ पर आ गए। इसके बाद हम यहाँ से चले गए CSS के फोल्डर के अंदर और उसके अंदर जाके हम चले गए, ठीक है, कंट्रोल और W करके जो फाइल खुली हुई थी वो बंद कर दी है। यहाँ से एक न्यू फाइल ले रहे हैं, कंट्रोल N करके फाइल लिए, सेव कर दिया इसको। यहाँ पे मैंने नाम रखा है इसका web layout 2.html। Shift के साथ 1 का बटन दबाया, एंटर किया। अब यहाँ पर हम एक एलिमेंट यूज कर रहे हैं, जैसे कल हम उसी वाले यूज करते हैं कि हेडर के लिए तो हमने हेडर यूज कर लिया, एड एलिमेंट, ठीक है, और नेविगेशन के लिए नेव यूज कर लिया और SID use कर लिया इसके कंटेनर के लिए और फूटर यूज कर लिया। ठीक है, अब CSS की फाइल बनाते हैं। यहाँ पे कंट्रोल N करके वेब 2 थीम नाम रख दिया इसका .css। इसमें बॉडी को एज ए सेलेक्टर डिफाइन कर दिया, फोटो मोकल छड़ जो लास्ट वाला, ठीक है, और हेडर को डिफाइन कर दिया इसके अंदर, नेव को डिफाइन कर दिया इसको इधर, एसाइड को डिफाइन कर दिया इसको इधर, फूटर को डिफाइन कर दिया इसको इधर। अब सवाल ये है कि ब्राउज़र पे खोल लेते हैं इसको, तो इसको लिंक कर लेते हैं उस फाइल के साथ। वेब 2 थीम वाली फाइल है, ये बनाए, लिंक हो गया। यहाँ पे क्लिक करके अब आ जाते हैं हम CSS का कोड करते हैं। पहले इसको ब्राउज़र पे खोल लेते हैं।
अब यहाँ पर आके हमने वेब 2 पे क्लिक किया। सबसे पहले हमने हेडर के ऊपर यहाँ पे जाके लिखा हमने बैकग्राउंड कलर, और इसको कोई भी एक कलर हमने यहाँ से असाइन कर दिया। इसकी विड्थ को हमने 100% कर दिया और हाइट को इसकी हमने 400 पिक्सल बता दिया। सिमिलरली अब थोड़ा स्पीड कर लेते हैं काम में, तो कॉपी किया इसको यहाँ से यहाँ पे पेस्ट कर लिया और यहाँ पे कलर थोड़ा सा चेंज कर दिया और हाइट को कम करके 50 पिक्सल पे कर दिया। फिर यहाँ पे इसको पेस्ट कर लिया दोबारा से, यहाँ पे कलर थोड़ा सा चेंज कर लिया और हाइट को बढ़ा के यहाँ पे 800 पिक्सल कर दिया। फिर यहाँ पे क्लिक करके फिर पेस्ट कर दिया और यहाँ पे इसका जो है हमने क्लिक करके, ठीक है, समझ में आ गया। ये तो कल हमने किया था। अब अगर यहाँ पर हमें 3 सेक्शन बनाने हो तो कैसे करेंगे, और वो भी पैरेलल, वो भी पैरेलल, मतलब एक सेक्शन, बीच वाला सेक्शन और तीसरा सेक्शन, यानी कि इस हिस्से को 3 हिस्सों में डिवाइड करना हो तो कैसे करेंगे। इधर आएंगे, साइड एलिमेंट के अंदर आएंगे, यहाँ जाके लिखेंगे हम डिव बनाएंगे एक सेक्शन, इसका मैं नाम रख रहा हूँ लेफ्ट सेक्शन, इसके अंदर लिख रहा हूँ। फिर इसके अंदर आएंगे, एक डिव बनाएंगे, इसका नाम रखेंगे मेन सेक्शन। फिर इसके अंदर आएंगे, एक और डिव बनाएंगे, उसका नाम रखेंगे राइट सेक्शन। अब क्वेश्चन ये कैसे नजर आएंगे, ये एक के नीचे एक नजर आएंगे, क्योंकि ये क्या है, ब्लॉक लेवल एलिमेंट। अब CSS में जाके आप जब डिव को एक्सेस करेंगे तो डिव को एज अ सेलेक्टर अगर आपने एक्सेस किया तो जो भी प्रॉपर्टी आपने इस पर अप्लाई करी, है ना, जो भी प्रॉपर्टी आपने इसके ऊपर अप्लाई करी, अब आपसे एक सवाल है, मैंने ये प्रॉपर्टी इस पर अप्लाई करी, अब ये इस डिव पर अप्लाई होगी, इस डिव पर अप्लाई होगी या इस डिव पर अप्लाई होगी? एसाइड के अंदर तीनों डिव है, शाबाश, तीनों पर एक ही अप्लाई होगी। आई बात समझ में? तो यहां पर एक मसला आया कि अगर एक ही एलिमेंट को हम बार बार लिखेंगे और CSS में जाके उसको एज अ सेलेक्टर डिफाइन करेंगे तो ये प्रॉब्लम हमारे सामने आता है। और ये प्रॉब्लम का सोल्यूशन क्या है कि हम उसको एज अ सेलेक्टर डिफाइन ही नहीं करेंगे।
फिर क्या करेंगे, यहाँ पर एक एट्रीब्यूट का इस्तेमाल करेंगे जिसका नाम है आईडी। हम तीनों डिव को एक अलग अलग आईडी दे देंगे, आईडी फॉर आइडेंटिफिकेशन। जैसे इसको एल दे देते हैं और इसकी आईडी को हम दे देते हैं एम दे देते हैं और इसकी आईडी का नाम हम दे देते हैं आर they देते हैं। आईडी का नाम कुछ भी हो सकता है, एक लेटर भी हो सकता है, पूरा वर्ड भी हो सकता है, लेकिन वो ऐसा होना चाहिए कि वो इसके किसी भी एलिमेंट से मैच ना करता हो, एलिमेंट का नाम नहीं होना चाहिए। लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि CSS में उसको कैसे डिफाइन करेंगे। फिर जब भी CSS में कोई आईडी डिफाइन करेंगे तो हमेशा हैश का कीवर्ड इस्तेमाल करेंगे और उसके बाद उस आईडी का नाम लिखेंगे और उसकी बॉडी बनाएंगे। फिर जो भी उसके अंदर चेंजेस करनी है वो आप उसमें लिखेंगे। Let's suppose left वाली की मुझे 30% रखनी है और हाइट उसकी मुझे 800 ही रखनी है और कलर उसका मुझे चेंज करके कुछ इस तरह का रखना है। रिफ्रेश करेंगे तो देखिए सिर्फ लेफ्ट सेक्शन पे वो चेंजेस अप्लाई हुए। इसी तरीके से इसी को मैं कॉपी करता हूँ और यहाँ पे पेस्ट कर लेता हूँ और इसका नाम मैं रख लेता हूँ एम सेक्शन। 30% उसको दिया तो इसको मैं दे देता हूँ यहाँ पे जाके, बल्कि इसको मैं 20 कर देता हूँ और इसको मैं दे देता हूँ 50%। यहाँ पे रिफ्रेश कर देते हैं और उसके बाद यहाँ पे जाके इसके कलर को क्लिक करके और फिर तीसरे वाले में हम फिर से इसका नाम रख लेते हैं आर और यहाँ पे कलर हम इसको कुछ और दे देते हैं। 50, 20, 70 और 30 हो गया 100, 50, 20, 70 और 30 100% हो गया। तो ये देखिए बन गया। लेकिन अब इसमें एक प्रॉब्लम है कि ये तीनों एक के नीचे एक नजर आ रहे हैं और मैं चाहता हूं कि ये पैरेलल नजर आए। पैरेलल नजर लाने के लिए जब ब्लॉक लेवल एलिमेंट को हम एक साथ करना चाहते हैं तो उसके लिए हम करेंगे, एक टेक्निक है उसको हम कहते हैं, यहाँ लिखेंगे फ्लोट और फ्लोट लिख के यहाँ पे लिखेंगे लेफ्ट। ये प्रॉपर्टी क्या करेगी, start from floating point left और उसको एंड कर देगी, तो नीचे वाला एलिमेंट खुद इसके बराबर पे आ जाएगा। और इसको भी जाके अगर आप कहेंगे फ्लोट लेफ्ट और इसको भी कहेंगे फ्लोट लेफ्ट, तो ये तीनों एलिमेंट इस तरह से आ जाएंगे। देखा आपने, इस तरह आपने अपने एक वेब पेज को तीन सेक्शंस में डिवाइड कर दिया।
और आपने ये सीखा कि किस तरह जब आप एक ही एलिमेंट को बार बार इस्तेमाल कर रहे होते हैं तो बजाय उसको एज अ सेलेक्टर डिफाइन करें, उसकी आईडी डिफाइन कर दें और CSS में आईडी को डिफाइन करके उस आईडी को उस सेलेक्टर पे लगा दें। तो जो भी प्रॉपर्टीज उस आईडी से एसोसिएटेड होंगी वो उस एलिमेंट के ऊपर काम करेंगी जहां पर उसको यूज किया जाएगा। सही है। प्लस में आपने सीखा कि तीन हिस्सों में कैसे डिवाइड कर सकते हैं। आप इसको तीन में भी कर सकते हैं, दो में भी कर सकते हैं, चार में भी कर सकते हैं, जैसे चाहें आप डिवाइड कर लें और ये वेब पेज आपके इस तरह से नजर आएगा। सही है, समझ में आ गई बात, क्लियर?